नमस्कार साथियों कल्यानी आइस एकेडमी के डिज्टल प्लेटफर्म पर आपका हर्दिक स्वागत है पिछले लेक्चर में हमने वितामिन तथा हीनता जन्न रोगों को बहुत ही अच्छे से पढ़ा एवं समझा था इस लेक्चर में हम मानव सरीर के अंग संरचना एवं कारप पुनाली को बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे एवं समझेंगे तो सुरू करते हैं मानव सरीर के अंगों की संरचना एवं कारप उनाली से विज्ञान की दो साखाएं संबंदित हैं जिसमें पहली हो जाएगी मानव सरीर रचना विज्ञान या एनाटोमी आफ यूमन बॉडी तथा दूसरी हो जाएगी मानव सरीर क्रिया विज्ञान फिजियोलाजी आफ यहां से भी तीन नंबर का या पांच नंबर का पुछा जा सकता है कि मानव सरीर रजना विज्ञान क्या होती है या मानव सरीर के लिए विज्ञान क्या होती है उधारन सहित समझाईए इस तरीके से प्रश्ण पूछे जा सकते हैं तो हम सुरू करते हैं मानव सरीर रचना विज्ञान से या जिसको अंग्रेजी में क्या का जाता है एनाटोमी आफ क्या हो जाएगा हुमन वाडी हो विज्ञान की वह साका जिसमें मानव सरीर की रचनात्मक एकाईयों जैसे उतक एवं अंगों का अध्यन तथा एक अंग का दूसरे अंग से क्या सम्मंद होता है इसका अध्यन किया जाता है तो उस साका को ही क्या कहा जाता है मानव सरीर रचना विज्ञान कहा जाता है तो मानव सरीर रचना विज्ञान विज्ञान की वह साखा होती है जिसमें मानव सरीर की रचनात्म की काईयों जैसे उतकों एवं अंगों की संरचना का तथा एक अंग दूसरे अंग से किस प्रकार संबंदित है इसका अतिन किया जाता है और जो अनव सरीर रचना विज्ञान से ही सरीर के सभी भागों या अंगों या उतकों की संरचना का और उनका जो आप से संबंद है उसके जानकारी हमें अनव सरीर की बिविन अंग है या मानव सरीर की बिविन रचनात्मक इकाहिया है उनकी विसेस्ताओं को जानने में भी जो मदद है वो हमें इससे मिलती है इस तरीके से देखा जाए तो जो मानव सरीर रचना विज्ञान है उससे मानव सरीर की बिविन रचनात्मक इकाहियों जैसे उतकों एवं अंगों की संरचना एवं उनमें संबंदों की जो जानकारी है वो प्राप्त होती है साथी साथ इस साखा के मध्यम से हम मानव सरीर के विविन सारिरिक अंगों की विसेशताओं को भी जान सकते हैं जो मानव सरीर रचना विज्यान है यह फिर दो परकार का होता है एक होता है ग्र si एनेटोमी और दूसरे होता है माइक्रो इस्कूपिक एनेटोमी और साथी साथ यहाँ पर यहांपर आ पियाद रखे कि जो एंड台 आस वेसालियस है राइट तो एंड Terryya वेसाय जीज औरarner सरीस को यह मानव सरीर क्रिया विज्ञान विज्ञान की वह साखा है जिसमें मानव के यांत्रिक जैवरासाइनिक और भौतिक कारियों से या भौतिक कारियों का संबंद किया जाता है तो विज्ञान की वह साखा जिसमें मानव के यांत्रिक जैवरासाइनिक एवं भौतिक कारियों से संबंद अध्यन किया जाता है उसे ही क्या किया जाता है उसे ही मानव सरीर क्रिया विग्यान या फिजियो लोजी ऑफ यूमन बोडी कहा जाता है और इसमें मानव सरीर के जो विविन अंग है उनके कारियों का या कामकाज का अध्यन किया जाता है तो बिलकुल सीधा सा अंतर है मानव मानव सरीर रचना विग्यान में मानव सरीर की रचनात्मक एकाई यह जैसे उतकों या अंगों की सरचना का अध्यन किया जाता है तो वही फिजियोलोजी में या मानव सरीर क्रिया विग्यान में मानव सरीर की विविन अंगों के कारियों का या उन अंगों के कामकाज का अध नीव मानवशरीर क्रिया विग्यान को ही मानाजाता है Is का महत्व है अर्थात बर्त्वान समय में जो भी आर्थानिक चिकत्सा प्द्द्धियां आप देखते हैं समझते हैं उसका विकास जो है क्ला això वर्नाड है क्लाउड वर्नाड को ही मानव सरीर के लिए विज्ञान का जनक कहा जाता है अब हम यहां पर समझते हैं मानव सरीर की समरचना को या स्ट्रेक्चर ऑफ हुमन बॉड़ी है यहां पर इस सिलाइड में मैंने वह जानकारी ली है कि अगर जैसे जो है मुख के परिक्चा में पांच नमर में पूछा जा सकता है कि मानव सरीर की समरचना को विस्तार से समझाईए या फिर पूछा जाए कि मानव सरीर मानव सरीर की समरचना कैसे होती है तो यहां पर मानव सरीर की समरचना की एक विद्धी है वो पूरी की पूरी बेहने लि पार और साथ ही जात ये भी समझ पाएं कि मानव सरीर की संरचना आखिरकार होती कैसे हैं तो समझते हैं मानव सरीर की संरचना या स्ट्रेक्चर आफ क्या हो जाएगा human body دیکھئے, हमें पता है कि मानव सरीर की जो सर्रचनातमक हिकाई है, वो क्या होती है? कोसी काई होती है, और कोसी काई नके ब 길 मानव, बलकि सभी जीव जन्तों की सर्रचनातमक एवend कारियातमक इकाई क्या है? कोसी काई ही है. अर्थात अगर हम देखें तो मानव सरीर की सररचनात में एकाई कोसी काएं है अर्थात बिविन प्रकार की कोसी काओं से मिलकर ही मानव सरीर की रचना होती है और मानव सरीर में 30 से 40 ट्रिलियन कोसी काओं होती है या फिर हम कह सकते हैं कि मानव सरीर 30 से 40 ट्रिलियन कोसी काओं से मिलकर बना हुआ होता है और इसके साथ ही प्रतिक दिन मानव सरीर में कई कोशिकाओं का निर्माड होता है तो कई कोशिकाओं मृत भी हो जाती है जिनको आगे चाल कर हम जो है उत्सरजन तंत्र है या परी संच्रों तंत्र है उसमें बहुत अच्छे से समझेंगे तो यहां पर स्ट्रिलियन कोशिकाओं मिलकर बना हुआ होता है निर्मित होती है तो कई कोशिकाओं मृत भी होती है और 30 ये जो कोशीकाए हैं यही कोशीकाओं से मानव सरीर का रचना होती है और यही हमारे से बार से क्या होती है? а好 अब हम समझते हैं कि यह जो कोशीकाओं है यह हमारे सरीर में केसी उपस्तित है तो देखिए यहां से अगर हम समझें तो मानव सरीर में मानव सरीर पूरा का पूरा कोसिकाओं से मिलकर बना हुआ है अगर हम देखें तो मानव सरीर में जो उत्पत्ति एवं संरचना में समान कोशिकाएं हैं वो उतक के रूप में अवस्चित हैं अर्थात हम कह सकते हैं कि मानव सरीर में मानव सरीर में उत्पत्ती एवं संरचना में समान कोशिकाओं के समों को ही क्या कहा जाता है उतक कहा जाता है और उतक से ही अंग एवं अंग तंत्रों का क्या होता है निर्मान होता है अर्थात मानव सरीर की कई जो कोशिकाएं है जो की संरचना इवन उत्पत्ती में समान है वो उत्कों के रूप में हमारे सरीर में क्या होती है विद्धमान होती है और इन्हीं उत्कों से हमारे सरीर के कई अंगों का या अंग तंत्र कहते हैं तो मानफ सरीर कई कोशिकों से मिलकर बना हुआ है मानफ सरीर कई उतकों से मिलकर बना हुआ है अब जब उतक आपस में मिलते हैं तो उतकों के सम्मूग को ही क्या कहा जाता है अंग कहा जाता है और अंग हमारे सरीर के एसी रचनात्म के कालियों होती हैं जो कि किसी व तो के कार हो जाएगा र reward परिशंचनुन में भूमी का निवान जो किड्नी हो जाएगी या गjegoिष हो जाएगा उसका कार होता है र scattered को छानना तो तो उत्वकों के सब्वू को lockdown के संगचना हो जाती है तो इस तरीके से अगर हम देखें तो सीधी से बात है मानफ सरीर मानफ सरीर बिविन या कई कोसिकाओं से मिलकर बना हुआ होता है मानफ सरीर लगभग 30 से 40 ट्रिलियन जो कोसिकाओं से मिलकर बना हुआ होता है और मानव सरीर में ये जो कोशिकाएं हैं ये कोशिकाएं उतक के रूप में अंग के रूप में अंग तंत्र के रूप में या संपून सरीर में पाई जाती हैं अब उतक क्या होता है तो कोशिकाओं के समूग को ही उतक कहते हैं और उतक से ही अंगों का या अंग तंत्र की सरचना होती है फिर हमारे सरीर में जो उतक होते हैं वही आपस में मिलकर अंग बनाते हैं जो कि हमारे सरीर में विविन्य कारियों को करते हैं साथ ही साथ जो जो अंग है अंगों का समू क्या बनाते हैं अंग तंत्र बनाते हैं तो इस तरीके से मानफ शरीर का जो सरचना है व मानव सरीर में विविन गुहाएं भी पाई जाती हैं तो मानव सरीर में विविन गुहाएं होती है और इनी गुहाओं में विविन अंग प्रणालिया या विविन अंग तंत्र पाई जाते हैं उधारण के लिए मानव सरीर में कपाल गुहा होती है और मानव सरीर में जो कपा गुहां में ही तो मस्तिस्क और जो केंद्रिय तंत्रिका तंत्र होता है वो अवस्तित होता है साथ ही साथ मानव गुवा में आते होती हैं यक्रत होता है और क्या होते हैं प्लीहा जैसे अंग वी अवस्तित होती हैं इनके अलावा तो इनकी अलावा जो विविन गुवा हैं और इन इन सव के अलावा मानव सरीर को मजबूती मानव सरीर को मजबूती एवां मानव सरीर के विवन अंगों की रचना की अंगों की सुरक्षा के लिए कंकाल तंत्र भी पाया जाता है जो की उपास्थी एवं अस्तियों का बना हुआ होता है इस तरीके से हमारा पूरा को पूरा जो बॉडी का स्ट्रेक्चर होता है तो मानव सरीर विविन गोसिकाओं से उतकों से अंगों से अंग तंत्र से बना हुआ होता है मनुस्थ में विविन गुहाए होती है जिनमें विविन अंग तंत्र होते हैं साथी साथ हमारे सरीर में अंगों की सुरक्षा के लिए और सरीर के आकार के स्थायत्व के लिए कंका तंत्रवी आवस्तित होता है जो की उपास्ती एवं अस्तियों का क्या होता है होता है अब अगर हम देखें तो हमारे जो मुख्य परिक्षा है उसमें क्या topic डॉला हुआ है मानव एंगहिए तो हम यहां पर जो है मानव के अंगहों को बहुत ही अच्छे से समझते हैं तो मानव सरीर के अंग या और्गन्स ऑफ क्या हो जाएगा human body सबसे पहली हो जाएगी इनकी परिवासा तो देखिए मानव अंग मानव सरीर के तो मानव अंग मानव सरीर में ऐसे उतकों या कोशिकाओं का समूह होता है जो कि किसी विसेश कारे को संपादन करता है उसे ही क्या कहते हैं अंग कहते हैं तो मानव सरीर में कोशिकाओं का या उतकों का ऐसा समूह जो कि विसेश कारे का संपादन करता है उसे ही क्या कहा मानव एंग कहा जाता है ये एंगों की सामान परिवासा है मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूं क्योंकि अभी तक विज्ञानिक समूदाइस में आंगों की परिवासवा का लेकर मतबेद्रेंगा तो हैं अंगों की जो है परिवासा को अलग-अलग मानती है इसलिए अलग-अलग पॉस्तकों में या अलग-अलग जो सूचियां हैं अंगों की उनमें अंगों के नाम और अंग जो है वो उनकी अंगों की संख्या आपको अलग-अलग देखने को मिलती है अभी तक अगर हम पस्ट नहीं है और अंगों की परिवासा को लेकर अलग अलग राय है इसलिए अंगों की अलग सूची है इसलिए अगर मुख्य परिक्षा में ये प्रस्ट पूछा जाता है तो हमें ये तीनों की तीनों लिखनी पढ़ेंगे अगर पूचा जा कि अंग से आप क्या समझते हैं मानव सरीर में कितने अंग अवस्थित हैं लिखिए तो इस तरीके का उत्तर लिखने के सबसे पहले तो हम एक सामान परिवास से लिखेंगे कि मानव सरीर में कोशिकाओं या मुकरूफ से उतकों का बना हुआ समू जो कि विसेस कारियों का संपादन करता है उसे ही मानव अंग या ह्यूमन ओर्गन कहा जाता है चुकि अंतरास्टी इस तर पर अवी तक अंगों की परिवासा इस पस्ट नहीं है इसलिए अंगों की जो सूची है वो अलग अलग देखने को मिलती है बरतमान समय में जो है अनुमानित मानव सरीर में अनुमानित 79 अंगों की पहचान की चुकी है तो हम कहा सकते हैं कि बरतमान समय में सर्बमान रूप से 79 अंग जो है वो हीमन बॉडी में होते हैं जिनकी पहचान की जा सुकी है और इन 79 अंगों में से पांच अंग ऐसे हैं जो मानव के लिए अती महत पूर्ण होते हैं, अर्थात इन अंगों में कोई भी खराबी आ जाए या ये छती करस्त हो जाए तो उससे मनुस्य का जीवन है वो संकत में आ सकता है, या मनुस्य की मृत्यू भी हो सकती है, और ये प ये जो पांच अती महत पूर्ण अंग है, इन से पांच नम्मर का प्रश्न आने की पूरी संभाबना है, कि हरदय क्या होता है, मानव सरीर में इसकी भूमिका या इसके महत्व को सपस्ट कीजिए, सरीर के संचालन में मस्तिस्की की क्या भूमिका होती है, या फिर यक्रत की संचना को समझाईए, साथ ही साथ इसके कारियों को भी लिखिये, या फिर गुर्दा क्या होता है, या कैसे कार करता है, इस तरीके के बिविन जो प्रश्न है वो पूछे जा सकते हैं, तो ये जो जितने भी 79 अंगों में से ये 5 अंग आपको एनिहाव तयार करना है, इन से प्रश्न पूछे जाने की पूरी संभावना है, और इन अंगों को हम इस लेक्चर में ना पढ़के, दरासल ये जो अंग है, ये अलग अगर हमने अभी देखा है, कि जो अंग है, अंगों को समूर से ही क्या होता है, अंग तंत्र बनता है, तो मारव सरीर में जो हम अंग तंत्रों को पढ़ेंगे, उसमें हम हर एक जो अंग है, उसको बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे, जैसे जब हम तंत्र का तंत्र पढ़ेंगे, तो तंत्र का तंत्र में हम मस्तिस्क को भी पढ़ेंगे, इसके दो फायदे हैं, एक तो हम तंत्र का तंत्र को भी समझ लेंग पॉदों एवम जन्टूओं में परीबहन या परीज़ी संच्छरण तो इस टोपिक को जब हम पढ़ेंगे तो मानव में एवम जन्टूओं में परीबहन एवम परीज़ी संच्रण को पढ़ेंगे हैं तो जब हम मानव में जो परीजिय संच्रण псих un सिस्टम है उसमें हम बहुत ही डिटेल में हिर्दय को पढ़ेंगे बैसे ही जो मानम में पाचन तंत्र है यह भी हमारे मुक्य सिलेवस में मनस्यों जो है पसुओं एवं पौदों में पोसंड राइट उसमें भी जो है हमको पाचन तंत्र के बारें पढ़ेंगे फिर जीवों प्रशन पूछा जा सकता है कि जीव जन्तूं में पाए जाने वाले विविन प्रकार के अंगों को लिखिए या फिर अंग कितने प्रकार के होते हैं या अंगों को किन भागों में बाटा जा सकता है समझाईए तो हम यहां पर जो हैं समझात अंग समरूप अंग या अवस रचना या भूणी प्रिक्रिया में समानता होती है परंतु अलग-अलग कारियों के समपादन करने की वजह से वो हमको अलग प्रतीत होते हैं या हमको असमान लगते हैं सबसे पहली चीज तो ये जो समझात अंग हैं या समरूफ अंग हैं हम यहाँ पर दो जीवों के अंगों की तुलना कर रहे हैं दो जीवों के या दो जंतुओं में पाए जाने वाले अंगों की तुलनात्मक द्रस्टी से समझात एवं समरूफ अंगों को परिवासित किया जाता है समझात अंग क्या होते हैं बिलकुल सीड़ी सी परिवात है समझात अंग ऐसे अंग होते हैं जो विविन कारियों में उप्योग होने के कारण काफी असमान हो सकती हैं या असमान दिखते हैं परंतु मूल संरचना एवं भूनी प्रिक्रिया में समानता होती है तो उनको ही क्या कहा जाता है समझात अंग कहा जाता है जैसे यहां पर चार जंतुओं के नाम लिखे हैं एक हो जाएगा मनुस्य, चीता, चमगादर और क्या हो जाएगा वेल वेल के जो अग्रपाद हैं वो तेरने में मदद करते हैं चमगादर के अग्रपाद जो है वो उड़ने में चीता के दोड़ने में और मनुस्य के जो अग्रपाद है वो क्या होते हाथ होते हैं तो मनुस्य के जो हाथ है या चीता के जो अगले वाले पेड़ है या चमगादर के जो पंक हैं वो तीनों अलग अलग कारियों की वज़े से हमको असमान प्रतीत होते हैं या हमको असमान लगते हैं परंतु उनकी जो मूल समरचना है या उनकी जो ब्रूनी प्रक्रिया है वो क्या होती है एक समान होती है तो ऐसे अंगों को ही क्या कहते हैं समजात अंग कहत इसके विपरीत क्या होते हैं सम्रूप अंग होते हैं तो ऐसे अंग जो समानकारियों में या फिर समान रचना में तो ऐसे अंग जो समानकारियों में प्रियोक्तों होने के कारण समान प्रती तो होते हैं या एक से दिखते हैं परंतु इनकी मूल सम्रचना एवं रोणी प्रि क्रिया में क्या होती असमानता होते तो ऐसे तन राइट कई जीवों पाई जाने वाले ऐसे अंग जो की समानकारियों में लिप्त होने के कारण एक समान दिखते हैं या समान दिखाई देते हैं परंतु उनकी मूल संद्चना अलग-अलग होती है उन अंगों को ही क्या कहा जा उदारण के लिए पक्षियों के पंक और तितली के पंक तो पक्षियों के पंक भी उड़ने के काम आते हैं और तितली के वी अंतर के वल इतना है कि पक्षियों के पंक की जो संदचना है या भूर्णी अवस्ता वो तितली के पंकों से अलग होती है तीसरे हो जाएंगे आप का प्रियोग ना के बरावर किया जाता है तो उन अंगों को ही क्या कहते हैं अवसेसी अंग कहते हैं तो विक्सित जन्तु में पाए जाने वाले ऐसे अंग जो या तो अर्द विक्सित होते हैं या निस्क्रिय होते हैं या अनुप योगी होते हैं उन अंगों को ही क्या कहते ह की उदारन के लिए सुjśćरमों के पंक एमों के फंक की बी और नुस्वर में क्या हो जाएगा अपेंडिक्स हो या एक से अधिक अंग मिलकर एक बिसेश कारत को संपाधित करते हैं तो उन अंगों को या उन अंगों के संभू को ही क्या कहा जाता है अंग तंत्र कहा जाता है तो अंग से क्या बनता है अंग तंत्र बनता है अब हम यहाँ पर मानफ सरीर में अकरम देखें तो मैंने एक तो बता है कि मानफ सरीर में एक तो जो अंगों की संख्या है वो उसकी परिवासा को लेकर मतविद है इसलिए अभी तक अनुमानई 79 अंगों की पहचान की जा चुकी है जिसमें से पांच अंग जो है क्या है मेटपून है तो मानफ सरीर के जो आने वाले लेट्चर है उनमें हमें सिलेवस के अन्य टॉपिक को भी पढ़ेंगे। और जो भी अंगतंत्र को, הम पढ़ेंगे। उसमें मेहतुपूर्ण अंगों कोुमझ लेंगे। जिनकी चर्चा मैंने कुछ देर में की थी तो इस लेक्चर में जो है हमने यहाँ पर अंगों के बारे में पड़ा अब जो महत्वपूर्ण अंग हैं उनको आने वाले लेक्चर में हम बहुत ही अच्छे से तयार करते चलेंगे और वहाँ पर भी मैं आपको बता दूगा कि ये जो अंग है ये तीन नमर में ये पांच नमर में आ सकता है तो अंग तंत्रों को अब हम आने वाले लेक्चर में अलग अलग अंग तंत्रों में पढ़ेंगे हां यहां पर जो है उत कोंसे भी प्रश्ण पूछा जा सकता है तो हम यहां पर जन्तु उतक को भी अच्छे से समझ लेते हैं तो जनतु उतक या क्या हो जागा एनिमल टिसू हो जाएगा सबसे पहले तो उतक की परिवास क्या होती है तो देखिए उतक ऐसी कोसिकाओं का समूह होता है जिनकी संगचना उत्पत्ति जो है क्या होती है एक समान होती है तो उतक ऐसी कोसिकाओं का समूह होता का है जिनने कोशिक काओं की उतपति एंग नियुकुर कि नियुक के समवन कोई की क्या कि और जाता है और जनतुए केमें जनतुएं नियुक करने तो यंद रहना चार पर ग्यूम को्ति हो पेला हो जालेगा उत्क सब्किया हुजा और चौथा हो जाएगा तंत्रिय उतक तो इन से भी जो हो सकता मुख परिक्षा में पूछ लिया जाए कि उतक क्या होते हैं मानव शरीर में कितने परकार के उतक पाए जाते हैं तो उस इस्तिती में हम उतक की परिवास लिखेंगे और हम सीधा यहाँ पर मनुश्यों में या जन्तियों में इन चार परकार के उतकों को पढ़ने का समझने का प्रियास करेंगे तो सबसे पहला हो जाएगा उतक है जिनको एफिथैलियल टिस्यूज भी कहा जाता है देखिए उतक जन्तियों में या मनुश्यों में पाए जाने वाले ऐसे उतक को होते हैं जो कि बहा आ परदान करते हैं साथ ही साथ विविन पदार्तों के इस्तरावन या फिर उत्सरजन से संबंदित होते हैं या फिर संबेदन या अफसोसरण की किरिया को पूर्ण करते हैं उनको ही कहते हैं उपकला उतक कहते हैं और दरासर यह जो परिवासा है यही उपकला उतक के क्या है कार है अगर मुक्पलिक्चा में पूछा जाए कि उपकला उतक के कार क्या है तो उपकला उतक जो है मानब सरीर या जनतूं के ऐसे उतक होते हैं जो की मानब सरीर को वा एवं आंत्रिक आफरन प्रदान करते हैं अंगों कोई रच्छा प्रदान करते हैं अंगों को चोटों से उपकला उतक कहा जाता है यह जो उपकला उतक है यह कुछ आंतरिक अंगों को ढखने का कारे भी करते हैं और जो उपकला उतक हैं उनको दो मुख वर्गों में बाटा जा सकता है सबसे पहला क्या हो जाएगा ग्रंधिल उपकलाऊतक या ग्लेंडूलर एफथेलियम टिश्यू हो जाएगा और दूसरा उजाएगा आफरन उपकलाऊतक कबरिंग ऐफिथेलियम टिश्यू हो जाएगा अब इनकी परिवासब बिल्कूल सरल है talks अगर ग्रंथिल से अगर हम देखें, तो आगे जाकर हम ग्रंथियों के बारे में भी पढ़ेंगे, राइट, तो देखें, ग्रंथियां मानफ शरीर के ऐसे अंग होती है, जो कि किसी तरल पदार्त का इस्तरावण करती है, उसको हम क्या कहते हैं, ग्रंथियां, तो यहां पा से ही ग्रंतियों का क्या होता है निरमान होता है और यही जो क्रंधियां हैं यह तरल पदार्तों का जैसे अगर अंता इस्तरावी गरंती है तो वो हार्मोन का इस्तरावन करती है और वहिर इस्तरावी गरंती है तो वो एंजाइम का इस्तरावन करती है तो यह जो लाइन लिखी है उपकला उतक जो है इस्तरावन या उत्सरजन का कारे करते हैं एवं संबेदन या अपसोशन का कारे करते हैं तो दरसल यह यहाँ पर ग्रंतिल उपकला उतक के कारियों के बारे में इसकी जो है यह हमने समझाता तो अफितेलियल का पहला प्रकार हो जाएगा ग्रंतिल उपकला उतक तो ग्रंतिल उपकला उतकों से गरंतियों का निर्माड होता है। दूसरा हो जाएगा आवरण उपकला उतक या covering epithelial tissue हो जाएगा तो जैसा इसका नाम है आवरण तो आवरण उपकला उतक वे उपकला उतक होते हैं जो कि कई अंगों को जो है आवरण प्रदान करते हैं और यह जो जैसे क्या हो जाएगा जिवहा ग्रास नली एवं आहाँ जाएगा जिवहा ग्रास नली एवं आहाँ नाल के इस्तर पाए जाते हैं तो सरल एफिथीलियम जो उतक है उसमें सबसे पहला हो जाएगा यहां पर सल की उपकला उतक हैं यह तुचा की बाहरी परत बनाते हैं साथी साथ यह जिवहा ग्रास नली एवं आहाँ नाल के इस्तर भी बनाते हैं दूसरा हो जाएगा यहां पर इस्थम्भाकार उपकला उतक इन उतकों का कारे अवसोसन एवं इस्तरावन की अत्रिक्द अंगों को यांत्रिक सहारा प्रदान करना होता है तीसरा हो जाएगा यहां पर घनाकार उपकला उतक तो जो घनाकार उपकला उतक होते हैं ये लार गरंथी, स्वेध गरंथी, ब्रक नलिकाओं में क्या होते हैं पाए जाते हैं तो घनाकार उपकला उतक, लार गरंथी, स्वेध गरंथी इवं ब्रक नलिकाओं में पाए जाते हैं और चोंथा हो जाएगा रोमक, अर्था इन में क्या पाए जाते हैं रोम, तो रोमक या पक्षमावी उपकला उतक, इनकी जो मुक्त सत्य है, इस पर रोम पाए जाते हैं, और ये अंडवानी, स्वासनली तथा मुक गुहां में पाए जाते हैं, तो इस तरीके से हमने यहां पर उपकला उतक के बारे में बहुत ही अच्छे से पढ़ लिया है अब दूसरा हो जाएगा सहियों जी उतक तो देखिए सहियों जी उतक मानव या जन्तू में पाए जाने वाले ऐसे उतक होते हैं जो विविन उतकों को या विविन अंगों को आपस में जोडने का कारे करते या फिर सरीर को आकार प्रदान करते हैं या उसको बनाय रखने का कारे करते हैं तो यह यहाँ पर सहीयों जी उतक की कारे एवं परिवासा हो जाएगी तो सहीयों जी उतक जन्तूओं के या मनुष्ट सरीर के ऐसे उतक होते हैं जो मनुष्ट सरीर के सभी उतकों तथा अंगो को आपस पे जोड़ने रट अंगों तथा सरीर को आकार प्रदान करने एवं उन्हें जो आकार है उसको बना रखने का कार्य करते हैं उदारण के लिए क्या हो जाएगा रख्त रख्त भी एक परकार का क्या होता है सईयों जी उतक है उदारण अब ये जो संयों जी उतक होते हैं इनकी उत्पत्ति ब्रूर के मीसो धर्म से ही होते हैं और साथ ही साथ मानव शरीर में या जन्तूओं के सरीर में सबसे अधिक संयों जी उतक ही पाए जाते हैं तो सबसे अधिक संयों जी उतक ही पाए जाते हैं और ये भी तीन प्रकार की ह होते हैं बास्तविक सहियों जी उतक कंकाल उतक और क्या हो जाएगा तरल उतक हो जाएगा तो इसमें से हम सबसे पहले पढ़ेंगे यहां पर बास्तविक सहियों जी उतक तो देखिए बास्तविक जो सहियों जी उतक होते हैं या connective tissue proper तो जो बास्तविक सहियों जी उतक होते हैं ये भी कई परकार के होते हैं जिसको हम पढ़ते हैं सबसे पहला क्या हो जाएगा एरी ओलर कहा हो जाएगा तो एरी ओलर टिश्यू हो जाएगा तो एरी ओलर एरी ओलर जो है ये बास्तविक सहियों जी उतक होते है और इन्हें लचीले सहियों जी उतक भी कहते है कारण क्या है कि ये जो उतक है यह बिविन उतकों या अंगों को जोडने का कारे करते हैं तो एरी ओलर उतक जो है लचीले सहीं जी उतक होते हैं यह जो है उतक या अंगों को जोडने का कारे भी करते हैं और इन में तीन प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है जैसे फाइब्रोप्लास्ट कोशिकाएं हो जा पर दानुटाइंगी जिनसे हिस्तामिन हेफैरिन एवं सेरोटोनिन हार्मोन का क्या होता है इस्तरावन होता है वहीं मैक्रोफेजिस जो की सूख्षम जीवों एवं बजाती कॉनों को नश्द करने का कार्य करता है राइट और इन्हें लचीले या लचीले सहींूजी उतक कह ऐसे साहियों जी उतक होते हैं जो कि तुचा के नीचे पाए जाते हैं साथ ही साथ किड्नी के चारों और तो बसा साहियों जी उतक हमारी तुचा के नीचे एवं किड्नी के चारों तरब बसा कोसी काउं के रूप में पाए जाते हैं और इनका महत्वपूर कारी का होता है सरीर के ताप को नियंत्रून करने देना अगर हमारे सरीर से जो उस्मा है वो बाहर निकल जाएगी तो उससे हमारे सरीर का जो तापमान है वो पर बाबित होगा इसलिए हमारे सरीर की तुचा के नीचे एवं किड़नी के चारों और बसा साहियो जी उतक पाए जाते हैं जो की धुर्बी छित्रों में या एक तरीके से जो बरफीले छित्र होते हैं उनमें रहने वाले इस्तिंदारियों के ताब छह से बताते हैं राइट अर्थात उनकी स एंड में भी वो जीव जो हैं वो जीविद रह पाते हैं साथी साथ ये बसा का संसलेशन संग्रहण एबन बसा का उपापचे भी करते हैं फिर अगला हो जाएगा स्वेद उतक जो स्वेद उतक है ये बिसे सीक्रत संयोजी उतक होते हैं और ये कपाल हड्डियों के बीच में पाये जाते हैं, कपाल हड्डियों के बीच में Чल बनाती है, अर्थात ये कपाल हड्डियों के बीच में पाये जाते हैं और असल होते हैं फिर तीसरा हो जाये गए हहाँ पर टेंडन, देखे तेंडन हमारे सरीर, तेंडन जनतूओं इवा मानव के ऐसे उतक होते हैं जो कि मांशपेसियों को मांशपेसियों से या मांशपेसियों को अस्तियों से जोडने का कारे करते हैं और यह कई बार प्रि की परिक्षा में भी पूछा जा सकता है bağiteуска क्ना आपक Catsi मानस्पेसियों को अस्थियों से तो वैसे उतक जो मानस्पेसियों को मानस्पेसियों से या फिर मानस्पेसियों को अस्थियों से जोडने का कारे करते हैं उन्हें ही क्या कहते हैं तेंडन कहते हैं फिर अगला हो जाएगा लिगामेंट हो जाएगा देखिये लिगामेंट जो है एक घना तंतु में संयों जी उतक होता है और ये अस्तियों को जोड़ों से जोड़ने का कारे करता है और चूंकि ये अस्तियों को जोड़ों से जोड़ते हैं इसी कारण मनुस्य अपनी गर्दन उंगलिया या पैरों को आसानी से घुमा पाता है फिर हो जाएगा कंकाल उ सरीर के आकार को स्थाइट प्रदान करने के लिए जंतुओं में अस्तियों एबं उपस्तियों का क्या होता है कंकाल पाया जाता है अर्थात कंकाल उतक पाया जाते हैं तो कंकाल उतक सरीर को या अन उतकों को सहारा प्रदान कर उनको मजबूती से जोड़ता है एबं आकार को बनाए रखते है, तो कंकाल उतक एक ऐसा सहीयोजी उतक होता है, जो की सरूर को, तथा अन्य उतकों को सहारा परदान कर, उनको मजबूती परदान करता है, साथ ही साथ, यह है सरीर के कॉमल अंगों, जैसे मस्तिस्क है, किड्नी है, लीवर हो जाएगा, हिर्दे हो जाएगा, इनको सुरक्षा प्रदान करता है जो कंकाल उतक है ये दो प्रकार का होता है एक हो जाएगा उपास्ति या अस्ति तो जो कंकाल उतक है वो उपास्ति या अस्तियों से मिलका बना हुआ होता है तो हम यहाँ पर उपास्ति एवं अस्ति जो वोन एवं कार्टी लेज में अंतर है ये भी कई बार मुक परिक्षा में पूछा जा सकता है सबसे पहले हम यहाँ पर उपास्ती को पढ़ेंगे एवं फिर उसके बार में अस्ती को पढ़ेंगे तो सबसे पहला हो जाएगा यहां पर उपास्ति उतक या कार्टी लेजी नियस टिस्यू हो जाएगा या उपास्ति क्या होती है इसको भी हम समझते हैं तो देखिए हमारे सरीर में पाई जाने वाली उपस्तियां उपस्तियां या काटी लेजिस ठोस परंतु अर्द कठोर एवं लचेली संयोजी उतक होते हैं तो हटियां जहां पर पूर्टा ठोस होती है कठोर होती है वही जो उपस्तियां होती है उपस्ति ठोस तो होती है पर इसके मेट्रिक्स की रचदा कोंड्रे नामक प्रोटीन से होती है और इनकी कोशिकाओं को कोंड्रोसाइड्स कहा जाता है जो कि एक छोटे से इस्थान लेकुना में अवस्तित होती है तो ये तीन अंतर होते हैं अस्तियां कठोर होती है और लचिली नहीं होती है वहीं जो उ उपास्थियां है या उपास्ती उतक थोस्तो होता है परंतु अर्द कठोर एवं लचीला होता है इनका जो मैट्रिक्स है वह कॉंडरी नामक प्रोटीन से मिलकर बना हुआ होता है और इनकी कुशी काओं को कॉंड्रोसाइड्स कहा जाता है जो कि लेकुना में अवस्तित होत जोने के साथ यह द्रन भी होते हैं और मझबूत होते हैं अर्थाथ यह रचीले नहीं होते हैं तो अस्ती उतख मानव खोते हैं जो थोस होते हैं और उस्प WORTHOP होता है और अस्थी का जो मेट्रिक्स है वो फास्टेट सलफेट कार्बुनेट कैलसियम तथा मैगनीसियम के फ्रॉलाइट लवड़ों से भी क्या होता है सम्रद्ध होता है और ओसें डामक प्रूटीन का बना हुआ होता है इनकी कोशिकाओं को आस्टियो साइट भी कहा जात है अब मानव सरीर में जो बड़ी मानव सरीर की जो लंबी एवं मोटी जो अस्थीयों होती है उनके बीच में ही एक छिद्र पाया जाता है या वो अंदर से खोकली होती है तो उनके खोकले भाग को किया कहा जाता है मज़ा गुहा कहा जाता है जिसमें एक तरल पदार्थ पाया जाता है और उसे ही क्या कहा जाता है अस्थी मज़ा कहा जाता है जो अस्थी मज़ा है अस्थी मज़ा में फिर लाल अस्थी मज़ा के जो सिरों है अस्थी मज़ा के सिरों पर लाल अस्थी मज़ा पाई जाती है रेड बॉन मेरू पाई जाती है और अस्तियों के मद्द में पीली अस्ति मज्जा पाई जाती है जैसे हमने का कि यह क्या हो जाएगी एक मजबूत हड़ी हो जाएगी और इस मजबूत हड़ी का अगर हम देखें तो यह अंदर से क्या होती ही खोकली होती है तो यह जो खोकल रंग की तरल पाया जाता है जिसको क्या कहते हैं लाल अस्ती मज्जा कहते हैं और बीच में पीला कलर की तरल पदार्थ पाया जाता है जिसको पीली अस्ती मज्जा कहा जाता है और यहां पर जो लाल अस्ती मज्जा होती हैं लाल अस्ती मज्जा से ही जो है आर वी सी या का नर्मार होता है और पीली अस्ता मज्जा से सुएत रख्त कड़िकाओं का नर्मार होता है आगे जाकर जो कंकाल तंत्र है उसमें भी हम बहुत अच्छे से जो कंकाल हमारे सरीर में कितनी अस्तियां होती है बड़ी अस्ति छोटी अस्ति उन सब के बारे में बहुत अच्छ पांच परकार फिर हमने बास्तविक सायों जी उतक को का दूसरा अस्ति उतक को पढ़ा अब हम जो है बास्तविक उतक में क्या पढ़ते हैं तरल उतक को भी पढ़ते हैं तो यहां पर हो जाएगा सईयोजी उतक में तरल उतक हो जाएगा तो देखिए तरल उतक क्या होता है ऐसा उतक जो की तरल माध्यम में होता है और जो की विविन अंगो या सभी अंगों को जोड़ने का कारे करता है उसे ही हम क्या कहते हैं तरल सईयों जी उतक कहते हैं तो रक्त या रोधर जो है एक तरीके का तरल सईयों जी उतक होता है तो तरल सईयों जी उतक मानफ शरीर के विविन अंगों या सभी अंगों को जोड़ने का कारे करता है उध प्लाजमा नामक द्रब में स्वतंत रूफ से क्या होती है तैरती रहती है इसी लिए जो रक्त होता है वो क्या होता है एक प्राकृतिक कोलाइड होता है क्योंकि रक्त की जो प्लाजमा है उसमें ही आर्वीसी क्या होती ही तैरती हुई रहती है तो जो तरल उतक है वह सभी अ संतर में हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे तो यह हमने जो है हमारा दूसरा प्रकार का संयों जी उतक संयों जी उतक में तरल उतक उसके साथ ही तरल उतक अब जो ह Efendimiz यहां पर पेस्यूतक के बारे में पढ़ेंगे तो पैसी उतक मानब सरीर या जंटूं healthy में पाय जाने वाले ऐसे उतक होते हैं जो कि प्रचालन में या फिर बिविन प्रकार की गतियों के लिए जो हैं जिम्मेदार होते हैं तो पेशी उतक प्रचालन तथा बिविन प्रकार की गतियों के लिए जो हैं महत्वपूर्ण होते हैं या उत्तरदाई होते हैं साथ ही साथ जनतों के सरीर की गती सीलता एवं संकुचन सीलता इनी उतकों की बज़े से होती है और गती सीलता और संकुचन सीलता जीवों की सरीर का एक महत्पूर्ण लक्षण होता है जो की पेशी उतकों के माध्यम से ही सफल हो पाता है साथ ही साथ यह जो गती सीलता है इवम संकुचन सीलता में मायोसिन तथा एक्टिन नामक संकुचन सील प्रोटीन मेत्पूर्ण भूमिका निभाते साथ ही साथ मनवस के सरीर में औस तन 40-50 प्रतिसत जो भाग है वो मानस्पेसियों का ही बना हुआ होता है और यह अगर हम देखें धूर मानस्पेसियों सबसे मजबूत मांसपेसियों कस वहती है जबड़े की हूते है अब जो पेसी उतक है यह भी कितने प्रकार का होता है एक हो जाएगा अरेखित या अनेक्षिक दूसरा हो जाएगा रेखित या एक्षिक उतक हो जाएगा और तीसरा हो जाएगा हर्दय पेसी हो जाएगा समझते हैं सबसे पहला हो जाएगा आरेकित या अनेक्छिक पेसी होता तुम्हा तो देखिए जो आरेकित पेसी का संकुचन होता है जनतु के एक्छा दीन नहुं होता है या मनुष्ट के मस्तुष्क की के जैसे इनको क्या कहते हैं जैसे ये आयरिस की या पेशायां बहले हो परभाद लगें से नहीं की बज़ये से होता है अगला हो जागा या एक्षिक पेशी जो रेखित पेसी होती है ये जन्तु के कंकाल से संबंद होती है और इनमें एक्षिक गती होती है अर्थात ये मस्तिस्क के नियंतरण में कारे करती है इसलिए इन्हें कंकाल पेसी या एक्षिक पेसी भी कहते है इसके कोशिका द्रब को सरकोप्लाज्म कहते है जिसमें अनेक वाई और यह जो उतक होते हैं यह जो पेसियां होती है यह पाह में पैर में गरदवादी अंगों में जो है पाई जाती है और जब हमारी इक्षा होती है तब यह कारिकरते हैं जैसे उदारण के तोर पर अगर हमारे जैसे पैरें, अगर कोई वजन उठाना हो तो नॉर्मली हमारी जो थाइस रहती हैं वो बहुत ही क्या होगी, सौट होगी, लेकिन आप जितना बारी वजन उठाएंगे उतना आप आपके पैर को यहां तो को क्या कल लेंगे, कड़ा कल लेंगे, जैसी है सिंपल. अब अगर आप इसको बहुत ही मजबूती से करेंगे, तो यहां पर आपको बहुत मजबूत जो हो जाएगी. और इससे अगर आप बजन उठाते हैं या भागते हैं दोड़ते हैं तो उसमें मदद मिलती है तो बाँ पैर और गरदल आदी अंगों में जो है वो रैखित या एक्षिक पेसियां पाई जाती हैं और ये तंत्र का तंत्रद्वारा उत्तेजित होती हैं तीसरी हो जाएगी ह हिर्दय पेसि जो हिर्दय पेसियां हैं वो हिर्दय की वित्ति बनाती हैं और इनमें अनुप्रस्तदारियां पाई जाती हैं परन्तु ये सभावता कैसी होती हैं अनेक्षिक होती हैं इनमें संकुचन एवं क्या होता है प्रसारण होता है और इनका जो संकुचन एवं प् संकुचन एवं प्रसारण है इनकी मदद से ही हिर्दयकार करता है और रख्ट को जो है धमनियों में क्या करता है अप्रेसर दे के जो है धमनियों में प्रिभाहित करता है अब चोथी जो पेशी हो जाएगी वो कौन सी हो जाएगी तंत्रिका उतक हो जाएगी देखे इसको आप बहुत ही अच्छे से समझ सकते हैं मनुस्ट के उधारणा से हमें पता है कि मनुस्ट से में पांच ग्यान इंद्रियां होती हैं जैसे आक ना कान जीव और क्या जाएंगी तोचा इन से ही हमें सूचना या ग्यान की प्राप्ति होती और जैसे यह ग्यान की प्राप्ति होती है तो यह हमारे मस्तिस्क में जाता है और फिर जो हमारा जो मस्तिस्क है वो कोई भी प्रतिक्रिया लेने का निर्णे करता है जैसे उधारण के तौर पर अगर आप कुछ भी देखते हैं सुनते हैं तो आपको क्या करना यह क्या नहीं करना यह आपके पन और आपको जो भी जानकारी मिली उसका निर्दारण कहां होता है मस्तिस्क में होता है और जैसे ही मस्तिस्क में निर्दारण होगा तो मस्तिस्क के माध्यम से फिर अंगों को आदेश दिया जाता है तो एक तरीके से हमारे मस्तिस्क से धागे नुमा रचनाए पूरे सरीर के प्रतिक अंग में क्या होती है फैली हुई रूती है जिनके बीच में सूचनाओं का आदान प्रदान होता है उधारण के तौर पर यह तोचा है अगर आपकी यह तोचा किसी से टत होती है तो आपके मस्तिस्प को पता चल जाता है कहने का मतलब यह है कि यहां पर भी तंत् तंत्र का उतक क्या होता है देखिए तंत्र का उतक मनुष्य सरीर में या जनतुओं के सरीर में एक विसेश प्रकार की कोशिका से बने होते हैं जिन को ही हम क्या कहते हैं तंत्र का कोशिका यह नियूराउन कहा जाता है तो तंत्र का उतक सरीर में एक विसेश प्रकार की कोशि कहा जाता है और यह जो नियूरॉन होते हैं यह नियूरॉन से ही मस्तिस्क मेरुरजू और जो तंत्रिका हैं यह सभी तंत्रिका उत्कों की वनी होती है अर्थात जो मस्तिस्क है मेरुरजू है इवं हमारे सरीर की जो तंत्रिका हैं नवस हैं यह इसी तंत्रिका उतक से ही क्या होती है वनी हुई होती है और इन्हीं तंत्रिका कोशिकां की बदह से ही हमारे मस्तिस्क को सूचना प्राप्त होती है हमारे मस्तिस्क एक नड़ने लिखता है और उसके खोते हैं वो सरीर के समस्त अंगों वकारियों में सामंजस इस्तापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और जो तंत्रिका कोशिका होती है या नर्व यह कोशिका संबेदना को सरीर के एक वाग से दूसरे वाग में बेजने का कारिज करती है जो तंत्रिका कोशिका के बारे में पढ़ते हैं तो मनस्त में जो तंत्रिका कोशिका होती है मनस्त में तंत्रिका उतक जो एक विसेश कोशिका से बने हुए होते हैं उसको तंत्रिका कोशिका या नियूरान कहते हैं यह तंत्रिका कोशिका या नियूरान की परिवासा हो गई अब जो तंत् अगलंबा प्रवर्द होता है और उसी ही क्या कहा जाता है आंट तो तंत्री का कुशिका में नम्बे प्रवर्द और चोटी साका वाले अनेक प्रवर्द भी होते छोटे this किरवर्द होते उनको डेंटट्राइड्स कहाजाता है और निूराइब फ्र क्पासिक्सेट इसमें क्साइन के आंतिम छोर की साक्राय दूसरे निूरान के क्पासिक्स्चा庇श आरे मानव सरीर में क्या होता है फैला हुआ होता है तो द्यान से समझना यहां पर एक नियूरान का जो एक्सॉन होता है वो दूसरी तंत्रिका कोशिका के देंट्राइट से जुड़कर क्या बनाता है सनेप्सिस बनाता है और इस तरीके से जो है हमारे सरीर में तंत्रीकाइं आपस में जुड़ी हुई होती है एक तंतिका जो है कोईटनेतrie का एक मीटर तक लंभी हो सकती है और जो तंत्रीका उतक होते हैं इसे मस्तिस्क एहवं मेरु रजु ने भी बत तो इस तरीके से हम ने यहां पर जो है इस लेक्छर में जनतु उतक को बहुत ही अच्छे से पढ़ लिया है एवं समझ लिया है आने वाले लेक्चर में हम अंगों को विविन अंग तंत्रों में बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे तब तक के लिए धन्यवाद